नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आपके साथ मैं हूं पुनीत मिश्रा और आप देख रहे हैं पांच की आंच। छत्तीसगढ़ में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आता जा रहा है, सियासी हलचल बढ़ चुकी है। कांग्रेस प्रशिक्षण शिविर और कार्यकर्ता सम्मेलन में लगी हुई है और bjp बड़े नेताओं को मैदान में उतार रही है। मौका केंद्र में 9 साल पूरे होने का भी है। गृह मंत्री amit shah कल दुर्ग के दौरे पर आने वाले हैं। bjp उत्साहित है, गृह मंत्री के दौरे को ऐतिहासिक बता रही है। सीएम ने इस दौरे पर तंज कसा है और दुर्ग को कांग्रेस का गढ़ बताया है। इस बयान पर bjp का पलटवार भी हुआ और इसके बीच बड़ा सवाल यह कि दुर्ग में किसका है दम, तो किसका है दम, लेकिन इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। पांच की आंच में पांच की आंच के पांच सवाल। bjp का चुनावी शंखनाद दुर्ग से ही क्यों होने जा रहा है, कारण क्या है कि दुर्ग आ रहे हैं amit shah? पहला सवाल आपके स्क्रीन पर ये आप देख रहे हैं कि क्यों bjp का चुनावी शंखनाद दुर्ग से होने जा रहा है और वो भी amit shah आ रहे हैं। रणनीतिकार amit shah को माना जाता है, तो amit shah आ रहे हैं, पहला नंबर का सवाल। दूसरा सवाल यह कि प्रदेश की सत्ता के लिए दुर्ग कितना अहम है, क्या दुर्ग जीतने के लिए, सत्ता का दुर्ग जीतने के लिए दुर्ग कुछ काम आने वाला है, क्या इसीलिए दुर्ग अहम है? तीसरा सवाल क्या है, गृह मंत्री के दौरे से bjp को कितना फायदा होने वाला है? amit shah खुद आ रहे हैं, क्या bjp को फायदा होगा? यह तीसरा सवाल है, तीसरे नंबर का सवाल है। चौथे नंबर का सवाल क्या है, कांग्रेस दुर्ग को बता रही है गढ़ और दावे में है कितना दम। रिपोर्ट के जरिए भी आपको दिखाएंगे कि दावे में कितना दम है। और पांचवा सवाल यह है कि दुर्ग की चुनावी लड़ाई में कौन किस पर भारी पड़ने वाला है। ये पांच सवाल हैं और इन पांच सवालों के साथ ही हमारे साथ जुड़ने वाले हैं दो खास मेहमान जिन पर हम करने वाले हैं चर्चा। जुड़ चुके हैं हमारे साथ सुनील चौधरी, bjp नेता हैं, और मणि वैष्णव कांग्रेस प्रवक्ता हैं। बहुत स्वागत आप दोनों का। आपसे हम चर्चा की शुरुआत करने वाले हैं, लेकिन उसके पहले दर्शकों को दिखाते हैं ये रिपोर्ट।
कांग्रेस का हमेशा वहाँ गढ़ रहा है। 77 और 89 में भी कांग्रेस बहुमत के साथ जीत के आई थी।
चुनावी साल में पार्टियां अपने पक्ष में माहौल बनाने में जुटी हैं। कांग्रेस जहां प्रशिक्षण शिविर और कार्यकर्ता सम्मेलन के बहाने अपने कार्यकर्ताओं में उत्साह भर रही है, तो bjp केंद्रीय मंत्रियों और सांसदों को भेजकर पार्टी के लिए समर्थन जुटाने में लगी है।
गृह मंत्री amit shah कल दुर्ग के दौरे पर आने वाले हैं, लेकिन इससे पहले दावों का दौर शुरू हो चुका है। cm bhupesh baghel ने दुर्ग को congress का गढ़ बताया है। गृह मंत्री के दौरे पर चुटकी लेते हुए सीएम ने कहा कि हो सकता है वो सरोज दीदी का जन्मदिन मनाने आ रहे हों, लेकिन दुर्ग तो congress का दुर्ग है।
अरे हमारी छोटी बहन है भाई, है ना, हम लोग विश करते हैं। आपका दुर्ग है, उसको भेद पाएंगे क्या? नहीं, दुर्ग हम सबका है, है ना। और congress का हमेशा वहाँ गढ़ रहा है। 77 और 89 में भी congress बहुमत के साथ जीत के आई थी। बीच के अंतराल में थोड़ी कमजोर हुई थी, लेकिन अब दुर्ग हमारे congress का दुर्ग रहा है।
प्रदेश में congress बस्तर और सरगुजा संभाग के बाद मैदानी इलाकों में सबसे ज्यादा मजबूत दुर्ग संभाग में है। दुर्ग की 20 विधानसभा सीटों में से 18 सीटें congress के पास हैं। ऐसे में फिलहाल तो दुर्ग congress का ही गढ़ नजर आ रहा है, लेकिन bjp ऐसा नहीं मानती।
भूपेश बघेल जी डरे हुए हैं, घबराए हुए हैं। देश के गृह मंत्री का दुर्ग आना निश्चित रूप से एक ऐतिहासिक होगा और विशाल आम सभा होगी। और जिस प्रकार से यदि वो congress का गढ़ है दुर्ग, तो घबराने की जरूरत नहीं है भूपेश बघेल जी को, पर ये उनकी बातों से पता चलता है कि वो घबराए हुए हैं। निश्चित रूप से दुर्ग की आम सभा ऐतिहासिक होगी, सफल होगी और छत्तीसगढ़ के राजनीतिक दृष्टि से एक मील का पत्थर साबित होगा।
दुर्ग संभाग bjp और congress के लिए काफी महत्वपूर्ण है। ये cm bhupesh baghel के साथ ही ताम्रध्वज साहू, रविंद्र चौबे, अनिला भेड़िया समेत कई मंत्रियों का गढ़ है। ऐसे में bjp के लिए इस गढ़ में सेंध बेहद जरूरी है। गृह मंत्री amit shah यहां से चुनावी बिगुल फूंकने वाले हैं। हालांकि इससे पहले दुर्ग में कौन है दमदार, इसे लेकर बयानबाजी जारी है। Bureau report, news 18। तो जाहिर सी बात है कि amit shah जो bjp के चाणक्य माने जाते हैं, उनका दौरा हो रहा है तो bjp का जोश भी हाई होगा। और अभी जो मौजूदा स्थिति है छत्तीसगढ़ में bjp और congress के बीच में, वो इतना लंबा फासला है, क्या ये लंबा फासला कम हो जाएगा या फिर उल्टी स्थिति हो जाएगी? क्योंकि congress की तरफ से नारा दे दिया गया कि अब की बार 75 पार। सुनील चौधरी bjp नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मणि वैष्णव congress नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले मणि वैष्णव साहब, मैं आप ही के पास आ रहा हूं क्योंकि दुर्ग congress अपना दुर्ग इसको मान रही है, दुर्ग संभाग को, क्योंकि 18 सीटें हैं आपके पास, कैसे बचाने वाले हैं? amit shah रणनीतिकार माने जाते हैं, चाणक्य उनको कहा जाता है, वो अगर आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ प्लान करके आ रहे हों।
देखिए, amit shah जी स्वयंभू चाणक्य हैं और अपने आप को चाणक्य मानते हैं, अच्छी बात है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को कोई लाभ नहीं होने वाला है amit shah जी के दुर्ग आने से। प्रत्येक वर्ग के लिए माननीय मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने काम किया है, केवल दुर्ग ही नहीं पूरे प्रदेश के प्रत्येक वर्ग के लिए काम किया है और जो काम किया गया है उसे जनता महसूस कर रही है। तो amit shah आ जाए या स्वयं नरेंद्र मोदी आ जाए, कोई लाभ नहीं होने वाला है। हाँ, दुर्ग आने से, amit shah जी के दुर्ग आने से एक याद ताज़ा हो जाएगी। पिछली बार जब दुर्ग आए थे amit shah जी तो सुरक्षा के नाम पर महिलाओं के अंतःवस्त्र तक चेक किए गए थे पुलिस द्वारा, जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी छत्तीसगढ़ में। तो वो याद ताज़ा जरूर हो जाएगी और महिलाएं, दुर्ग की महिलाएं उस अपमान को दोबारा याद करेंगी और कोसेंगी भारतीय जनता पार्टी को किस प्रकार का व्यवहार उनके साथ किया गया था। और amit shah जी आ रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन उन्हें इस बात का जवाब भी देना चाहिए कि चीन हमारे देश में कब्जा करके क्यों बैठा है, महंगाई लगातार क्यों बढ़ रही है, बृजभूषण सिंह के ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हुई। इस प्रकार के तमाम जवाब, आदि पुरुष के जो डायरेक्टर हैं, जो उनके ऊपर जो है बैन क्यों नहीं लगा, उनके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं हुई, इस सब बातों का जवाब यहाँ की जनता, छत्तीसगढ़ की जनता amit shah जी से लेगी।
ठीक, सुनील चौधरी साहब, जाहिर सी बात है कि amit shah आ रहे हैं तो फतेह दिलाने के लिए ही आ रहे हैं, लेकिन तैयारी तो दूसरी तरफ से भी है। मणि वैष्णव साहब ने कई सारे सवालों की बौछार कर दी, कैसे सामना होगा और कितना उत्साह पार्टी में है उनके दौरे को लेकर।
देखिए, माननीय amit shah जी जो है वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, इसके गृह मंत्री में वर्तमान समय, और हम सबके वरिष्ठ नेता हैं, सम्माननीय नेता हैं। और उनके आने से congress में जो भय और हड़बड़ाहट है वो माननीय मुख्यमंत्री जी के बयान से, congress प्रवक्ता के बयान से उनके मन में घबराहट उत्पन्न हो गई। ये कहते हैं कि दुर्ग congress का गढ़ है, दुर्ग की प्रत्येक सीटों में भारतीय जनता पार्टी की जीती है। मैं आपको बता दूं कि पाटन जैसी सीट में भी विजय बघेल जी ने माननीय मुख्यमंत्री जी को हरा दिया था। तो दुर्ग जो है वो आपका गढ़ नहीं है, वो भारतीय जनता पार्टी का भी गढ़ रहा है और लगातार भारतीय जनता पार्टी वहां पर सीटों में जीतती आई है। अब इनको भय है, भय किस बात का है कि इनके भ्रष्टाचार की पोल न खुल जाए। ये जिस प्रकार से करप्शन कर रहे हैं, जिस प्रकार से रेत में, शराब में, और आप देखेंगे जिस प्रकार से चावल में, जमीन में, ड्रग्स में, राशन में, गोबर में, गौठान में, ये सारे घोटाले जो लगातार हो रहे हैं, भय किसको उत्पन्न होता है? जो भ्रष्टाचारी है। amit shah जी से कौन डर रहा है? भ्रष्टाचारी लोग डर रहे हैं। तो छत्तीसगढ़ की जनता के बीच बात स्पष्ट हो चुकी है। इस सरकार के विषय में सरकार जो है, छत्तीसगढ़ की जनता बहुत अच्छे से मन बना चुकी है कि भ्रष्टाचारी सरकार है।
लेकिन चौधरी साहब, amit shah मंत्री हैं, केंद्र में गृह मंत्री हैं, जांच अधिकारी तो है नहीं कि उनसे भय व्याप्त हो जाए। वो भ्रष्टाचार अगर वही आके भ्रष्टाचार उजागर करेंगे तो मुझे बताइए कि bjp बाकी दिनों से पूरी bjp, छत्तीसगढ़ bjp क्या कर रही है फिर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं माननीय amit shah जी और गृह मंत्री है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो भ्रष्टाचार उजागर करने आए, मैं ये कह रहा हूं कि उनके आने से भ्रष्टाचारियों को भय उत्पन्न हो रहा है, उनमें हड़बड़ाहट कैसी है वो आप बयान सुन लीजिए ना।
कैसे कैसे?
माननीय मुख्यमंत्री जी क्या कह रहे हैं कि दुर्ग जो है वो congress का गढ़ है, congress का गढ़ है, और भय तो आप लोग के अंदर उत्पन्न हो रहा है।
अरे raman singh जी के अंदर भय उत्पन्न हो रहा है कि नहीं? भ्रष्टाचार के पितामह डॉक्टर raman singh जी के अंदर भय पैदा हो रहा है कि नहीं amit shah जी के आने से?
नहीं, लेकिन सुनील चौधरी साहब, आप जो कह रहे हैं congress का गढ़ है, वो इसीलिए क्योंकि 20 में से 18 सीटें congress के पास हैं, वो इसीलिए।
तो सुन लो भैया, सुन लो भैया, उन सीटों में भारतीय जनता पार्टी ने भी विजयश्री हासिल की है। पूर्व में हमारे सांसद माननीय ताराचंद साहू जी बने, हमारी सांसद डॉक्टर सरोज
हाँ,
अरे अभी की बात करो भाई, अभी क्या स्थिति है आपकी?
पांडे बनी है, वर्तमान में हमारे सांसद विजय बघेल जी हैं, विजय बघेल जी हमारे सांसद हैं, हमारे वहां विधायक चुन करके आए। आपको मैं बताऊं कि भिलाई में, दुर्ग में, दुर्ग ग्रामीण में, यहाँ तक कि पाटन में, अहिवारा में, लगातार आप साजा में, सब जगह में भारतीय जनता पार्टी, वैशाली नगर में भी भारतीय जनता पार्टी जीती है कि नहीं जीती है? तो कहाँ से इनका गढ़ हो गया?
जीती है, बिल्कुल जीती है।
भारतीय जनता पार्टी पर दुर्ग संभाग के सभी और छत्तीसगढ़ के आम जनमानस का विश्वास है, विश्वास है, क्योंकि इनके करप्शन के कारण, इनके भ्रष्टाचार के कारण पूरे प्रदेश से जो है विश्वास उठ चुका है congress के ऊपर से।
हाँ, जीती थी, जीती थी।
congress केवल एक ही काम करी है, लूटो लूटो लूटो।
अरे एक आध भ्रष्टाचार का प्रमाण है, एक आध भ्रष्टाचार का प्रमाण है कि सिर्फ भ्रष्टाचारी भ्रष्टाचारी कहने से भ्रष्टाचारी हो जाएंगे?
अरे आपके लोग जेल में हैं, ये एक आध की जमानत करा लो।
एक आध भ्रष्टाचार का प्रमाण है?
आपके लोग जेल में एक आध की जमानत करा लो, पूरा प्रमाण है तब तो जेल में है।
आपके तो कई भ्रष्टाचार उजागर हुए हैं आपके शासनकाल के। इंदिरा प्रियदर्शनी बैंक घोटाला, रतनजोत घोटाला, पनामा पेपर्स घोटाला, चावल घोटाला, नान घोटाला, पता नहीं कितने घोटाले हैं,
आपके लोग जेल में क्यों हैं? आपके लोग जेल में क्यों हैं? एक आध का जमानत करा लेते, एक आध का जमानत करा लेते। अरे नान घोटाले की बात करते हो, उसके अधिकारी को गोद में बैठा के रखे थे, आप और सीएम बना के रखे थे।
पता नहीं कितने घोटाले हैं, दिन भर में गिना नहीं पाऊंगा मैं तो।
4.5 साल में क्यों जांच नहीं कर रही है?
यह प्रतिष्ठित चैनल अगर मुझे समय दे, यह प्रतिष्ठित चैनल मुझे समय दे अगर
चलिए आप सुनील जी, और
4.5 साल में क्यों जांच नहीं
15-20 मिनट का,
एक
कर रही है?
तब शायद मैं
मिनट, मणि वैष्णव साहब और
आपकी
आधे भ्रष्टाचार आपके गिना पाऊं।
सुनील जी सुनिए तो एक एक करके
यह चैनल
सरकार ने
बात करेंगे तो आप दोनों की बात जनता तक पहुंचेगी।
अगर 15-20 मिनट का समय देगा तब जाकर मैं आपके आधे भ्रष्टाचार गिना पाऊंगा।
एक एक करके अगर बात करेंगे तो आप दोनों की बात जनता तक पहुंचेगी। सुनील जी, आप बहुत सारे मुद्दे गिना रहे हैं, जाहिर तौर पर आपके बड़े नेता आ रहे हैं तो ये मुद्दे कल जो सभा होगी उसमें भी गिनाए जाएंगे। जाहिर तौर पर पार्टी मजबूती के लिए बड़े नेताओं को बुला रही है, कोई गलत नहीं है इसमें। लेकिन मणि वैष्णव साहब ने जो सवाल किए वो सवाल congress की तरफ से पूछे जाएंगे, क्या उनके जवाब देने वाले हैं गृह मंत्री या bjp की तरफ से आएंगे क्या? शुरुआत में जो उन्होंने सवाल किए थे महंगाई को लेकर और तमाम चीजों को लेकर,
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेता आ रहे हैं, उससे इनके अंदर में जिस प्रकार की हड़बड़ाहट है और ये विषयांतर करने की कोशिश करते हैं। ये अपने अपने यहाँ पर मतलब एक शिगुफा जो congress की आदत है शिगुफा छोड़ने की, ये शिगुफा छोड़ करके और उसमें राजनीति करने की कोशिश करते हैं, उसमें ये माहिर खिलाड़ी है। हमारे कल जिस प्रकार से सभा होगी दुर्ग के अंदर में, ऐतिहासिक सभा, पीएससी का घेराव हुआ ऐतिहासिक हुआ, विधानसभा का घेराव हुआ ऐतिहासिक हुआ, मुख्यमंत्री के निवास का जो घेराव था आप देखेंगे इसके पहले बेरोजगारी भत्ते को लेकर के मुख्यमंत्री निवास के गेट तक हम पहुंच गए थे।
वो ऐतिहासिक करना भी पड़ेगा अगर सत्ता में वापसी चाहते हैं तो।
तो हम ऐतिहासिक काम कर रहे हैं, लेकिन इनको भय है, इसलिए शिगुफा छोड़ने का काम करते हैं।
हाँ,
ये जवाब देना भाई, शराब में भ्रष्टाचार हुआ है कि नहीं हुआ?
2000 करोड़ रुपए की नकली शराब आप पिला दीजिए।
अरे जवाब आप दीजिए ना, amit shah दे, amit shah दे जवाब।
आप दो ना, आप दो ना जवाब, आप जवाब दो।
मणिपुर क्यों जल रहा है? amit shah जवाब दे कि इनकी सरकार में आदि पुरुष जैसी फिल्म रिलीज कैसे हो गई, सेंसर बोर्ड ने अनुमति कैसे दे दी, महंगाई की क्या स्थिति है, बेरोजगारी की क्या स्थिति है, इन सब बातों पर जवाब दे amit shah.
अरे छत्तीसगढ़ की बात करो, छत्तीसगढ़ की बात करो, छत्तीसगढ़ की बात करो, छत्तीसगढ़ की, जहां भ्रष्टाचार प्रखंड तक पहुंचा दिया हो।
जवाब तो amit shah को देना चाहिए।
छत्तीसगढ़ की बात करो ना, गौठान में 1300 करोड़ का घोटाला जो करके बैठे हो, कोरोना काल में चावल खा गए 5000 करोड़ रुपए का। छत्तीसगढ़ की बात करो ना, डर लगता है
तो यही बात, ये सुनील
अरे पनामा पेपर्स घोटाला, इंदिरा
बात करने में।
चौधरी
प्रियदर्शनी बैंक घोटाला, रतन
छत्तीसगढ़ पे बात करो, छत्तीसगढ़
साहब, एक
जोत घोटाला, तमाम
पे बात करो।
मिनट, बस मेरे सवाल का एक जवाब, मेरे सवाल का जवाब दीजिए, मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
प्रकार के घोटाले करने वाले हम पर आरोप लगा रहे हैं। आप पहले अपने गिरबान में झांकिए।
सुनील चौधरी साहब, बड़े नेता आ रहे हैं, यही जो बात आप गिना रहे हैं, क्या वो यही गिनाने वाले हैं या कोई बड़ा मुद्दा लेकर आने वाले हैं? कल मंच से या कल दुर्ग से ऐसा कुछ होने वाला है जो छत्तीसगढ़ की सियासत को बदल कर रख देगा?
इसका तो आपको इंतजार करना पड़ेगा। माननीय देश के गृह मंत्री आ रहे हैं, अब वो क्या बोलेंगे उसका कल आप इंतजार करिए और सुनिएगा कि वो क्या बोल रहे हैं। आप भी रहेंगे, हम भी रहेंगे, कांग्रेस के लोग भी रहेंगे, उनको समझ में आ जाएगा। देखिए, अभी ये कह रहे थे कि स्वघोषित चाणक्य है। चाणक्य उन्होंने अपने आप को घोषित नहीं किया, इस देश की जनता ने किया है घोषित। आप पत्रकारों ने उनको कहा है कि वो चाणक्य है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को साबित करके दिखाया है। और छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ के विषय पर यदि कोई बात करना चाहे तो ये कांग्रेसियों के पेट में दर्द होता है। ये लगातार लेकर के जा रहे हैं। अभी चुनाव आपका है, आपका रिपोर्ट कार्ड आने वाला है। मैं तो कांग्रेसियों से कहता हूं कि शराबबंदी के नाम पर जाए, महिलाओं से माफी मांग ले।
दंगा फैलाने के चाणक्य हैं वो, सांप्रदायिकता फैलाने के चाणक्य हैं, नफरत फैलाने के चाणक्य हैं।
अरे माफी मांग लो, शराबबंदी में माफी मांग लो जाकर के, अनियमित कर्मचारियों से माफीनामा लिख करके दे दो, तो जवाब देते नहीं बनेगा
इसी कारण तड़ी पार घोषित किया था न्यायालय ने, उन्हें तड़ी पार घोषित किया था, पूर्व तड़ी पार
मणि वैष्णव
आपको, जवाब देते नहीं बनेगा।
amit shah जी को इसीलिए जो है तड़ी पार घोषित किया गया था न्यायालय द्वारा, क्योंकि वो दंगा फैलाने के चाणक्य हैं, सांप्रदायिकता फैलाने के चाणक्य हैं।
साहब लगातार देखिए, मणि वैष्णव साहब, ये केवल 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 amit shah के दौरे की बात नहीं है, केवल amit shah के दौरे की बात नहीं है, ये तो लगातार नेता दौरे कर रहे हैं केंद्रीय स्तर के, चाहे वो सांसद हों या फिर वो केंद्रीय मंत्री हों, वो दौरा कर रहे हैं, गिरिराज सिंह खुद दौरा कर रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं आपकी परेशानी का सबब तो नहीं बने हुए हैं? लगातार बयानबाजी, लगातार वो बता रहे हैं कि कैसे केंद्र की योजनाएं जो हैं उसको ठीक ढंग से राज्य में संचालित नहीं किया जा रहा है।
देखिए पुनीत जी, इनके द्वारा जो आरोप लगाए जाते हैं उनका कोई अस्तित्व होता नहीं है, वो सब काल्पनिक आरोप होते हैं, उनका कोई प्रमाण इनके पास नहीं होता है। ये सिर्फ बोलते रहते हैं कि भ्रष्टाचार कर रहे हैं, भ्रष्टाचार कर रहे हैं। अरे भ्रष्टाचार की पितामह तो इनके भारतीय जनता पार्टी में बैठे जो चुनाव से पहले अपने कार्यकर्ताओं से आवेदन निवेदन करते थे कि भैया एक साल के लिए भ्रष्टाचार छोड़ दो तो हमारी सरकार को हिला नहीं पाएगा। तो ये स्थिति है भारतीय जनता पार्टी में भ्रष्टाचार की।
एक आध का जमानत करा लो ना भ्रष्टाचारियों का,
इनके शासन काल में पता नहीं कितने भ्रष्टाचार हुए।
एक आध का जमानत कराएगा
नहीं, लेकिन आप
आप अगर इजाजत
भ्रष्टाचारियों का
केंद्र
दे 15-20 मिनट तक
जो
की तरफ से
तब
जेल में है।
एजेंसियां जब छापे की कार्रवाई करती हैं तो आप कहते हैं कि केवल कांग्रेसी नजर आते हैं, अपनी पार्टी के लोग नजर नहीं आते, तो भ्रष्टाचार वहां नजर आता है तो आप दल को बांट देते हैं, उसमें भ्रष्टाचार को दलों में बांट देते हैं आप लोग, मणि वैष्णव साहब।
जाके मैं शायद आधे आधे इनके भ्रष्टाचार गिना पाऊंगा, इतने भ्रष्टाचार इन्होंने किए। और amit shah जी के दुर्ग आने से कोई लाभ नहीं होने वाला, मैं पहले ही बता रहा हूं। हाँ देखिए, भ्रष्टाचार को दलों में हम नहीं बांट रहे हैं, भ्रष्टाचार को दलों में भारतीय जनता पार्टी बांटती है। मैं पूछना चाहूंगा कि ईडी यहां लगातार छापामारी कर रही है, 15 साल भारतीय जनता पार्टी के नेता सरकार में रहे, तमाम प्रकार के घोटाले हुए, ईडी वहां कार्रवाई क्यों नहीं करती है? अब बताइए कि भ्रष्टाचार को दलों में कौन बांट रहा है?
तो ठीक है, कल सवाल करिएगा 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 करिएगा, ये सवाल congress की तरफ से भी उठने वाले हैं, amit shah दौरा करने वाले हैं।
दलों में तो भारतीय जनता पार्टी बांटती है ना।
चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का चर्चा में समय देने के लिए, चर्चा में शामिल होने के लिए। तो bjp में उत्साह है, congress तंज कस रही है, कह रही है कि दुर्ग तो हमारा दुर्ग है, लेकिन देखना होगा कि वोटर दुर्ग को किसका दुर्ग बनाते हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, नमस्कार।
Headlines presented by
पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण, पेट सफा तो हर रोग दफा।